हेलो एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। रिसेंटली गोवा में g20 के एनर्जी समिट मीटिंग ख़त्म हुई, जहां पे अलग-अलग देशों के जो पार्टिसिपेंट्स थे, जो मेंबर थे, वो अपने अपने आके विचार रखे, अपने ऑब्जेक्टिव रखें। उसमें से हमारे ऑनरेबल pm modi जी भी थे। सबसे पहले हम समझेंगे कि ये g20 एनर्जी मीटिंग क्या है। तो g20 यूँ तो मैं मान के चलता हूँ कि आप लोगों को g20 में कितने देश है इसके बारे में आप लोगों को मालूम होगा, फिर भी मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ कि इसमें अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राज़ील है, कनाडा है, चाइना है, मैक्सिको है, जापान है, टर्की है, यूके है, यूएसए है, यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन यूनियन में 27 कंट्रीज़ होते हैं। तो हम रफली ये कह सकते हैं कि g20 एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्लोबल अलायंस है, जिसमें कि दुनिया भर के जो प्रोमिनेंट कंट्रीज़ हैं वो इसके मेंबर हैं। तो जैसा कि ये नाम से ही मालूम पड़ रहा है g20 एनर्जी मीटिंग, तो इसका जो ऑब्जेक्टिव था या, या तो इसका जो सिलेबस था इस मीटिंग का वो एनर्जी के ऊपर था। जब मैं एनर्जी की बात कर रहा हूँ तो इसमें क्रूड ऑयल भी हो गया, इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी हो गया, इसमें तमाम तरह के एनर्जी की बात की गई है। इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब ये होता है कि जो लो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको भी उनके एनर्जी सप्लाई मिलता रहे, उनको भी जो उनका पर्याप्त क्रूड ऑयल का कंजम्पशन है वो मिलता रहे, उनको भी पर्याप्त इलेक्ट्रिसिटी जो उनका कंजम्पशन है वो मिलता रहे, जो स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ है उनको भी उनका एनर्जी डिमांड है वो मिलता रहे। क्योंकि कहना बहुत आसान होता है कि अगर एक कंट्री सिर्फ एग्जांपल के तौर पे अगर हम ये मान लें कि यूएस के पास ही सारा रिसोर्स है, तो इससे ग्लोबल बैलेंस नहीं बनता है। ग्लोबल बैलेंस तभी बनता है जब हर कंट्री के पास अपने अपने रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने का क्षमता हो, मादा हो। अगर किसी के पास वो क्षमता नहीं है तो उनको वो क्षमता देना पड़ता है, उनको सपोर्ट करना पड़ता है। फॉर एन एग्जाम्पल, ऐसा अब तक माना जाता है कि कोविड चाइना से निकल के आया, तो ये बीमारी चाइना से निकल के आया, लेकिन ये पूरे दुनिया को परेशान कर दिया। अभी यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर चल रहा, तो एक कंप्लीट डिसरप्शन क्रिएट हो रखा है। तो ये सब कुछ एक लाइव एग्जाम्पल है जिस-, जिससे कि हम ये समझ सकते हैं कि ये दुनिया के अगर किसी भी कोने में कुछ होता है तो उसका जो इम्पैक्ट होता है उसका इम्पैक्ट ग्लोबल होता है। हालांकि इसमें 20 कंट्रीज़ मेंबर हैं प्लस यूरोपियन यूनियन। तो इसमें हमारे ऑनरेबल pm modi जी का भी कुछ स्टेटमेंट आया, तो हम सबसे पहले उस स्टेटमेंट को देखेंगे, उसके बाद हम इन्होंने क्या कहा उसको हम एक बार अलग सोर्स से भी थोड़ा सा देखेंगे कि india वाकई में नॉन, अ, फॉसिल फ्यूल या यूँ कह ले कि रिन्यूएब-, renewable energy में हम कहाँ स्टैंड करते हैं। तो हमारे मोदी जी ने ये कहा कि 2030 तक india जो है वो 50% renewable energy पे डिपेंडेंट रहेगा। ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। फ़िलहाल जो हमारा जो क्रूड ऑयल पे जो हमारा डिपेंडेंस है वो तकरीबन 85% है। अब आप सोचिए कि india जैसा बड़ा देश अगर 85% अगर अपना एनर्जी रिक्वायरमेंट अगर बाहर से इंपोर्ट करता है तो ये हमारे लिए एक बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है।
अगर बाई 2030 अगर india अपना 50% अगर एनर्जी रिक्वायरमेंट है, अगर वो देश में ही अगर वो उसे बना लेगा या हम उसे खुद पे उस पर सफिशिएंट हो जाएंगे, तो ये हमारे लिए काफ़ी एक अच्छा और एक काफ़ी पॉजिटिव साइन रहेगा। और आप सोचिए कि जो 85% जो हम पैसे बाहर से एनर्जी इंपोर्ट करने में लगाते हैं, वो फिर हम खुद के देश में खुद का डेवलपमेंट के लिए हम लगा सकते हैं। तो ये भी एक काफ़ी बेहतरीन एग्जाम्पल है रिसर्च एंड डेवलपमेंट का। कुछ लोग सवाल पूछते रहते हैं कि क्यों india चंद्रयान मिशन को लॉन्च किया, क्यों india ये किया, क्यों india वो किया। आप समझिए, आप दूसरे देश से सिर्फ इंपोर्ट करके कभी भी आप सर्वाइव नहीं कर सकते जब तक कि आपका खुद का, जब तक कि आप खुद पे डिपेंडेंट ना रहे। आप खुद पे तभी डिपेंडेंट रहेंगे जब आपका देश रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफ़ी इन्वेस्टमेंट करेगा। मैं इसके बारे में ये बताऊंगा कि क्यों india रिन्यूएबल सोर्स पे या स्पेसिफिकली हम कह लें कि solar energy पे हम इतने फोकस्ड हैं और ये क्यों एक हमारे लिए बहुत ही अच्छा वरदान है, हमारे लिए इन द सेंस कि india के लिए क्यों इतना अच्छा ये वरदान है। आ, इसमें एक और मोदी जी ने कहा कि 2015 में, 2015 से हम लोगों ने एक बहुत बड़ा मिशन लॉन्च किया जहां पे हम लोगों ने पूरे india में एलईडी बल्ब का डिस्ट्रीब्यूशन किया। अब एलईडी बल्ब जो नॉर्मल हम ट्यूबलाइट यूज़ किया करते थे या जो हमारा जो फ्लोरेसेंट बल्ब था, उससे ये 60 टू 90% एनर्जी एफिशिएंट होता है। 60 टू 90% हम सबसे लोअर ही मान के चले 60%, तो भी ये एक बहुत बड़ा नंबर होता है 60%। और <clears throat> इसमें एक चीज़ और बताई गई कि हम लोगों ने 45 billion unit of energy per year हम लोगों ने सेव किया। ये एक बहुत बड़ा यूनिट होता है, ये एक बहुत बड़ा सेविंग होता है। जब हम एनर्जी बचाते हैं तो सिर्फ हम एनर्जी नहीं बचाते, हम उसके साथ पैसे भी बचाते हैं। हम उस पैसे को कहीं और यूज़ कर सकते हैं, हम उस पैसे को एज एन फैमिली पर्सपेक्टिव हम उस उस पैसे को हम एजुकेशनल एजुकेशन में इन्वेस्ट कर सकते हैं, बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए कि हम चीज़ों को सिर्फ एक एंगल से ना देखें, बल्कि उसको हम मल्टीपल एंगल से देखें। और अगर हमें समझ में ना आए तो हम newspapers पढ़ें या हम किसी ऐसे लोगों से मिले जो हमसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। अब <clears throat> क्योंकि मोदी जी ने कुछ स्टेटमेंट दिया जहाँ पे वो ये कहते हैं कि बाई 2030 हमारा जो 50% डिपेंडेंस रहेगा वो solar energy पे रहेगा, या तो यूँ कह लें कि वो renewable energy पे रहेगा। तो इस चीज़ को हम और थोड़े से बारीक तरीके से हम जानने का प्रयास करेंगे। तो एक ऑर्गेनाइजेशन है या एक एजेंसी जिसको कहते हैं इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, ये Paris based non profitable organisation है जिसको कि 1974 में इस्टेब्लिश किया गया था। अब साल साल है 1974। अब बात है कि ये 1974 में इसको इसको इस्टेब्लिश क्यों किया गया था।
तो 1973 में ऑयल क्राइसिस आया था। इसमें क्या हुआ था कि इसराइल और अरब नेशन, स्पेसिफिकली इजिप्ट और सीरिया मिलके, इसराइल और अरब नेशंस का जो रिलेशन है वो आज भी बहुत अच्छा नहीं है। तो जब ये वॉर चली थी तो क्या हुआ था कि यूएसए ने इसराइल को सपोर्ट किया था। क्योंकि यूएसए ने इसराइल को सपोर्ट किया, इसलिए जो अरब नेशंस थे उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने फैसला किया जहाँ पे वो ऑयल का जो प्रोडक्शन था उसको कम कर दिया और यूएसए के ऊपर एक कंप्लीट ऑयल एम्बार्गो लगा दिया। ऑयल एम्बार्गो मतलब रिस्ट्रिक्शन लगा दिया। तो जो कंडीशन था उस वक्त वो काफ़ी सीवियर कंडीशन हो गया था। तो उसी सीवियर कंडीशन का जो प्रोडक्शन है, जो प्रोड्यूस है, वो international energy energy sorry internationalenergyagency है। इनका जो रोल है वो रोल ये है कि पूरे दुनिया को ये इंश्योर करें कि उनका जो एनर्जी सप्लाई है वो मेंटेन रहे। एनर्जी सप्लाई फिर से मैं दोहराता हूँ, ये इलेक्ट्रिसिटी भी हो सकता है, ये क्रूड ऑयल भी हो सकता है, या तकरीबन ये हर फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है। वो रिन्यूएबल भी हो सकता है, वो नॉन रिन्यूएबल भी हो सकता है। बीते कुछ सालों से जब से ये क्लाइमेट चेंज हम लोग विटनेस करना शुरू किए हैं, तब से जो फोकस है वो renewable energy पे ज़्यादा आ गया है। इसके अलावा भी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने एक रिपोर्ट पब्लिश किया जहां पे वो ये साफ-साफ कहते हैं कि 2023 तक भारत ने 174 गीगावाट बिजली को, सॉरी, renewable energy को अपने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया। मतलब हम इतने सक्षम हो गए हैं कि 2023 तक 37% ऑफ कंट्रीज टोटल एनर्जी सप्लाई को हम खुद से बियर कर सकें। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा नंबर होता है जब कंट्री india जैसी बड़ी कंट्री हो जहाँ पे 37% अगर हम रिन्यूएबल सोर्स यूज़ करते हैं तो ये एक बहुत बड़ा नंबर होता है, हम इससे बहुत पैसे बचा सकते हैं। इसी बेसिस पे हमारे ऑनरेबल pm modi जी ने कहा कि 2030 तक हम 50% डिपेंडेंट हो जाएंगे renewable energy पे, जिसका कि जो सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा वो रहेगा सोलर पे। तो इस बात को वेरीफाई भी किया गया है बाय इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा। उनके उनके अलावा और भी कहा गया है कि जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ india फोकस्ड है renewable energy के ऊपर, इससे क्या है कि बहुत सारे जो फॉरेनर्स, जहाँ बहुत सारे जो FDI है, मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, वो भी india में आना शुरू हुआ। अब सोचिए कोई भी अगर इन्वेस्टर रहेगा तो वो कहाँ इन्वेस्ट करना चाहेगा, वो वहीं पे इन्वेस्ट करना चाहेगा जहाँ पे उसे एक स्कोप दिखता है, जहाँ पे उसे वो दिखता है कि गवर्नमेंट उस चीज़ में काफ़ी फोकस्ड है। और इस FDI में जो प्रोमिनेंट कंट्रीज़ है, जो इच्छुक देश हैं, उसमें सिंगापुर है, मॉरिशस है, नीदरलैंड है, जापान है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो कहा गया है ये सिर्फ pm modi के द्वारा ही नहीं कहा गया, बल्कि ये ऑलरेडी वेरीफाइड भी है बाय इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा।
और क्योंकि इतने सारे जो इच्छुक देश हैं वो भी भारत में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो हम ये मान सकते हैं कि जो india का जो ये प्लान है solar energy में इन्वेस्ट करना या renewable energy में इन्वेस्ट करना, ये सही दिशा में चल रहा है। ये कुछ स्टैटिस्टिक्स है जहां ये बताया जा रहा है कि हम लोगों ने किस तरीके से FDI जो इन्वेस्टमेंट india में आया है वो किस तरीके से क्वार्टर बाय क्वार्टर इसे ब्रेक डाउन करके दिया गया है। एक और आ, मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कि ये एक अलायंस है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका थीम क्या है? तो इसका थीम है one sun one earth one grid. मतलब ये एक प्लान है, ये या तो कह ले कि ये एक आइडिया है जिसको कि फ्रांस और india मिल के इसको दुनिया के सामने रखा। यहाँ पे ये है कि क्योंकि हमारे पास सन पूरे पृथ्वी को कवर करता है, जिस एरिया को पृथ्वी को कवर नहीं कर पाता है सन, सपोज that कि वैसे कंट्री जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ हैं वहाँ पे renewable energy को बिठाया जाएगा, वहाँ पे renewable energy के जो सोर्स है उसको इंस्टॉल किए जाएंगे और पूरे दुनिया को एक ग्रिड में बांध दिया जाएगा, जहाँ पे इसमें लो डेवलपिंग कंट्रीज़ भी रहेंगे, आइलैंड कंट्रीज़ भी रहेंगे। कहने का मतलब है कि जो क्रूड ऑयल से जो डिपेंडेंस है वो ख़त्म करना चाहते हैं और कंप्लीट तरीके से renewable energy पे जाना चाहते हैं। और ये सिर्फ किसी एक देश का ये प्लान नहीं है, कहने का ये मतलब है कि इस प्लान से किसी एक देश को ही सिर्फ फ़ायदा नहीं होगा बल्कि इससे पूरे ग्लोब को फ़ायदा होगा। तो जब कोई भी देश अपने आप को इंटरनेशनली इस्टेब्लिश करना चाहता है तो उसको ये भी इंश्योर करना पड़ता है कि वो सिर्फ अपने बारे में ना सोचे बल्कि वो पूरे विश्व के बारे में सोचे। बीते कुछ सालों में आप लोगों भी आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा कि india का जो ग्लोबल प्रेजेंस है वो काफ़ी बढ़ा है। वो इसलिए बढ़ा है क्योंकि india सिर्फ अपने बारे में बात नहीं करता है बल्कि वो पूरे ग्लोब के बारे में बात करता है। सौ से भी ज़्यादा देशों को हम लोगों ने कोविड का वैक्सीन तब बांटा जब पूरे दुनिया कोविड क्राइसिस में थी और जो बड़े बड़े इकॉनमी थे या जो डेवलप्ड नेशन थे वो वैक्सीन बांटने से मना कर दिए थे। ये एक मैं आप लोगों को एक छोटा सा मैं डेटा दिखाना चाहता हूँ। ये इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस का ये वेबसाइट का ये लिंक है, आप वहाँ जा सकते हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। वहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कलर कोडिंग में बताया गया है कि किस तरीके से india नेचुरली ब्लेस्ड है, जहाँ पे जो इंसोलेशन है या यूँ कह ले कि जो सन रे है वो प्रॉपर आता है। रेड कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये पर्याप्त इंसोलेशन को दर्शाता है, उसके बाद ग्रीन, उसके बाद ब्लू। तो आप इसको रफली यूँ समझ ले कि india में तकरीबन 12 का 12 महीना जो इंसोलेशन है वो पर्याप्त आता है। ये बस है कि हमें इस इस पोटेंशियल को हमें कैसे उसको हमें आ, सील करना है, या तो यूँ कह लें कि इस पोटेंशियल को हमें कैसे एग्जीक्यूट करना है। तो इसी चीज़ को समझते हुए, इसी चीज़ को, इसी चीज़ का इम्पोर्टेंस को समझते हुए हमारे जो कंट्री के जो लीडर्स हैं या यूँ कह लें कि जो हमारे pm modi हैं, उनका ये विजन है कि किस तरीके से india को 50% हम डिपेंडेंट बनाए renewable energy By 2030। अगर आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको और भी इंफॉर्मेशन मालूम पड़ेगा।
आई होप कि मैं इस वीडियो में कुछ समझा पाया हूँ। अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं चाहूँगा कि आप लोग उसे हाईलाइट करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो like, follow and subscribe the channel. अगर आपके पास कोई सुझाव है तो वो मुझे आप ईमेल करके बता सकते हैं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Goodbye.